हेलो मैं पिलीविस से अर्चना खंडिलवाल अर्ची आज का जो रंगीला रसीला मदमस्त फागुनी विशे है कि शादी के बाद पहली होली का जो भी अन्भव है वो सुनाया जाए विशे इतना गुदगुदा गया कि मुझे 40 साल पुराना अपना जो पहला होली का परूप था वो खुब कुदगुदा के मन मस्त होके याद आ गया हुआ यूं कि जब हमारा पहला यह तोहार पड़ा रंगीला मदमस्त पिया की बाहों में परिवार की सक्षियों के साथ में सब परिवार के लोगों के साथ में जब बनाने का यह अवसर मिला तो पहले हुली जलाई जाती है घर के आंगन में बहुत खुबसूरत सा बनाया गया था हुलिका का मंच बना था और उसमें उपले की आग में हम लोगों को पूजा का सबसामान चड़ाना था गुलाल बाली गन्ना गुजियां समोसे और गोला और इन सब की पूजा करनी होती है और उसके बाद फिर साथ फेरे लिए जाते हैं गन्ना हाथ में लेके वो भूनते हैं और चटाक की अवाज के साथ में उसमें गेहुं की बाली लगी होती है वो बाली का आधान प्रदान अब बड़े लोग चोटे लोग बड़े लोगों को देते हैं और उनके प्चरण छुके आखिरवात ले हम सब महिलाएं भी खड़ी थी एक तरफ पहले पुर्षों की बारी थी तो उन्होंने हमारे पतीदेव भी थे सात में और भी सब लोग थे एक तरफ बड़े लोग घर के ददिया ससोर ससोर जेट ची सब लोग खड़े हुए थे मेरे पतिदेव सब के पैर्चू रहे थे उन्होंने क्रियानवन रूप से क्रम वार सब बड़ों के पैर्चू हुए और आगे महिलाओं के जो बड़ी थी दिठानी वगरा उन लोगों के भी छुन लगे उन्होंने मुँँ उठा के उपर देखा ही नहीं और उसी मैं भाव वेश में वो मेरे भी पैर्चूने लगे रूजेर हाए कितना सब हास्यास पढ़ हुआ सबी लोग भड़े और वहा रंगरंगीली हो ली है भांगनशीली हो ली है भाया को देखो मजा आया भाभी के साथ पैर शू रहे हैं भाभी आशिरवाद दो एपी हो लीय ह संग ये मेरा दिलो पहार जो है वो मैं कभी नहीं भूल सकती और हसी भी आती है ठेटोली इस रंगरसीली होली की ठेटोली में मज़ा आता है तो यह याद करके पहुत अच्छा लगा और हम सब यह होली के संदेश है कि प्यार भाईचारे से हमेशा से रहें मदमस्ती में रहें रंगीला रसीला ये रंग वाला त्योहार है इसको गलत तरह से न मना के प्यार भरे माहौल से मनाए तभी सारे भारत वर्ष में भूधरा पे ये प्यार अमर रहेगा और हम सब अर्चना कंडल वालर्ची पिलिभी